Hey everyone, welcome back to movies dot in. तो भाई लोग फाइनली Marvel वालों ने Thor Love and Thunder का Teaser डाल ही दिया। मतलब कि Marvel वालों को डॉक्टर स्ट्रेंज की टीवी स्पॉट डालने से टाइम मिले गया, तभी उन लोगों ने Teaser डाल दिया है। एंड इस ट्रेलर में है क्या, चलो पता लगाते हैं। तो मेरा नाम है अयाज एंड आज हम लोग करने वाले हैं Thor Love and Thunder का review. So without any further ado let's start the video. See, जैसा कि मैंने बताया कि मैं इस Teaser का रिव्यू करने वाला हूँ, मैं इसका कोई ब्रेकडाउन नहीं करने वाला क्योंकि ब्रेकडाउन मेरे से अच्छा कई लोगों ने कर रखा है, तो तुम लोग जाकर देख सकते हो। सी, पहली बात, इस Teaser में हमें कुछ भी ज़्यादा नहीं दिखाया गया Marvel वालों की तरफ से। Marvel वालों ने इस Teaser को और हम लोगों का बहुत ही अच्छे तरीके से काटा है, बिकॉज इस Teaser में कुछ है ही नहीं भाई। इस Teaser में हमें जितना भी दिखाया गया है वो मूवी के फर्स्ट ट्वेंटी मिनट में ही खत्म हो जाएगा, गारंटीड। क्योंकि भाई लोग तुम लोग खुद देख लो कि हमें इस Teaser में पहले Thor की फिटनेस दिखाई जाती है कि वो फिट हो रहा है, एंड फिर हमें Thor का मेडिटेशन दिखाया जाता है कि वो फोकस करने की कोशिश कर रहा है, एंड साथ ही साथ वो गार्डियंस के साथ इंटरेक्ट भी करता है, एंड स्पेशली पीटर क्विल के साथ। Marvel वालों ने सिर्फ ये Teaser इसलिए डाला क्योंकि फैंस रोज डिमांड कर रहे थे इस Teaser की। रोज उनके पेज पे जाके, चाहे वो इंस्टा और ट्विटर और हर जगह बस एक ही डिमांड रहती थी कि भाई Thor Love and Thunder का Teaser या ट्रेलर कुछ तो ला दो। तो Marvel वालों ने बोला ये लो भाई, ला दिया। सी, ये बिल्कुल वैसे ही है कि जैसे हम छोटे बच्चों को चॉकलेट देकर चुप करा देते हैं, उसी तरह Marvel ने हमें ये छोटा सा Teaser देकर चुप करा दिया। मतलब Teaser देते भाई, बट कुछ तो दिखाते। मतलब भाई साहब हमारे मेन विलन का लुक तक नहीं दिखाया। और मैं तुम लोगों को बता दूं कि ये मूवी डार्क होने वाली है। हाँ, I know जो टाइका वाइटिटी है वो डार्क मूवी को भी एक बहुत ही ह्यूमरस वे में दिखा देते हैं, जैसे कि हमने Thor रैग्नारोक में देख रखा है। बट भाई वो मूवी भी हमें थोड़ा फील कराती है, एंड ये मूवी तो उससे बहुत बहुत ज्यादा कराएगी, बिकॉज इस मूवी का वो स्टोरी लाइन ही होने वाला है। और इस Teaser में हमें ऐसा कुछ भी नहीं दिखाया गया। इस Teaser में हमें हमारा Thor बिल्कुल खुश दिख रहा है, चिल दिख रहा है, एकदम शांत दिख रहा है, बट ऐसा इसके साथ मूवी में नहीं होने वाला है, बिकॉज ये स्टोरी लाइन ऐसी है। क्योंकि जो इस मूवी का विलन है, यानी हमारा गॉर द गॉड बूचर है, वो Thor का वन ऑफ द मोस्ट हरामी विलन में से एक है। सी, जिन लोगों ने कॉमिक्स पढ़ी होगी उन लोगों को पता होगा कि जो गॉर द गॉड बूचर है उसने Thor की जिंदगी हराम कर दी थी, अंदर से एकदम Thor को तोड़ के रख दिया था। एंड मैं यही चीज मूवी में भी देखना चाहता हूँ, बिकॉज यही तो एक विलन को स्ट्रांग बनाता है कि वो सामने वाले हीरो को सिर्फ फिजिकली ही ना तोड़े बल्कि अंदर से भी तोड़ के रख दे। एंड इस मूवी में ये डेफिनेटली होने वाला है। और अगर ऐसा नहीं होता तो तुम लोग समझ लेना कि Marvel वालों ने बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी वेस्ट कर दी है, बिकॉज ऐसा कैरेक्टर, ऐसा विलेन हमें हर मूवी में नहीं देखने को मिलता है। एंड टू बी ऑनेस्ट मैं इस मूवी में Thor से ज्यादा गॉर द गॉड बूचर को देखने के लिए एक्साइटेड हूँ, जिसका रोल क्रिस्टन बेल प्ले कर रहे हैं। सो तुम लोग समझ सकते हो कि ये कैरेक्टर कितना ज्यादा डेडलीस्ट होने वाला है। सो भाई लोग, तुम लोग का इस Teaser को लेकर क्या फर्स्ट रिएक्शन या रिव्यू है मुझे कमेंट्स में जरूर बताना है। And I will see you in the next one.